अंकित वर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं दिलललन टॉप शो तेरा बरस पुराना एक मामला तीन मौते दोसो दस गवाह 38 आरोपी आरोपियों में डी आई जी एस पी समेत तीन आई पी एस और दो राजियों के ग्रह मंत्रियों के नाम 16 आरोपी जो बरी हो गए और आज आए एक फैसला की बागी के 22 आरोपी भी बरी हो गए यह मामला जो इतने सालों से बारबार सुनाई पड़ता है इसे कहा जाता है सोहराबुद्दीन अनकाउंटर केस या सोहरा बुद्दिन का कथित फर्जी एंकाउंटर केस इसी केस में आज CBI कोट का फैसला आया है कोट ने 22 आरोपियों को बरी कर दिया है ये फैसला सुनाते हुए स्पेशल CBI जज एस जे शर्मा ने एक बात कही कहा मैं असहाय हूँ सरकार और प्रोजिक्यूशन ने बहुत कोशिशे की 210 गवा लाए गए लेकिन केस से जुड़े सबूत सामने नहीं आ सके अभी योजन पक्ष की गलती नहीं है कि गवाहों ने कुछ बताया ही नहीं जो गवा और सबूत अदालत में पेश किये गए हैं वो किसी साजिश और हत्या को साबित करने के लिए परियाप नहीं है अब सवाल क्या वज़े थी जो फैसला सुनाते हुए जज को ये कहना पड़ा कि वो असहाय हैं ये जानने के लिए आपको पूरा मामला समझना पड़ेगा जिसकी शुरुआत होती है 26 नवंबर 2005 से 26 नवंबर 2005 को एक खबर आई बताया गया गुजरात पुलिस के आतंकवाद निरोधी दस्ते और राजस्तान पुलिस की लशकर के एक आतंकी के साथ मुढभेड हुई है मुढभेड में आतंकी मारा गया उस आतंकी का नाम सोहराबुद्दीन शेक बताया गया गुजरात पुलिस ने दावा किया कि सोहराबुद्दीन गुजरात के तबके मुख्यमंत्री दरेंदर मोदी की हत्या की साजिश रच रहा था लेकिन सोहराबुद्दीन के घरवालों का कहना था कि एंकाउंटर फर्जी है शुरुआत में इस बात पर शक इसलिए भी बढ़ा क्योंकि सोहराबुद्दीन की पतनी कोसर भी और उसके दोस्त तुलसी राम प्रजापती का कहीं अता पता नहीं था सवाल ये है कौन थे सोहराबुद्दीन, कोसर भी और तुलसी राम प्रजापती है कुजरात पुलिस के मताबिक वो एक आतंकी था उसके संबंद आयसाई से थे और वो सीयम मोदी को मारने आया था एक पक्ष कहता है वसूली का काम किया करता था पुलिस और नेताओं की शेह पर वो लोगों के पॉलिटिकल हिच साथता था चीजें कितनी उलजी हैं वो इस बात से समझे कि इस साल 4 नवंबर को मुंबई की एक निचली कोट में एंकाउंटर केस की सुनवाई के दौरान एक गवह आजम खान ने एक आरोप लगाया कहा कि सोहराबुद्दीन ने उसे अपना राज बताया था राज ये कि गुजराती ग्रहमंत्री हरेन पांडिया की हत्या करने के लिए उसे डीजी वंजारा से पैसे मिले थे और उसने वो काम पूरा किया था कई मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सोहराबुद्दीन की मा सरपंच और उसके पिता जनसंग के पूर्व सदे से थे बूलता है वो मध्यपरदेश के उज्जैन जिले का रहने वाला था पहले भी उस पर खूब क्रिमिनल केस थे 1995 में उज्जैन के उसके घर से 40-47 राइफल बरामद हुई थी उस पर अव्यद हत्यारों की तसकरी के मामले थे गुज्रात और राजस्थान के मार्बल कारोबारियों से वसूली और हत्या के कई मुकदमे भी उस पर दर्ज थे सवाल तुलसी राम प्रजापती कौन था? वो भी उज्जैन का रहने वाला था उसके पिता का इटो का भट्टा था 18 साल की उमर में अपराद की दुनिया में कदम रखा और घर छोड़ कर भाग गया 28 बरस की उमर में मार दिया गया फिर मरने का मामला कोट में कैसे पहुँचा? सौराबुद्दीन शेक के भाई रबाबुद्दीन सुप्रीम कोट पहुँचे सौनवाई शुरू हुई और सचाई सामने आने लगी जाँच में पता चला कि सौराबुद्दीन मुर्भेड कांड के कुछ दिन बाद ही कौसर भी को मार दिया गया था इन खुलासों के बाद गिरफतारियां भी हुई वो अधिकारी जिनों ने इस मुर्भेड को अंजाम दिया था उन पर शिकंजा कसा गया मुर्भेड की अगवाई करने वाले डियाई जी डीजी वनजारा, स्पी राजकुमार पांडियान और स्पी एमेन दिनेश ग्रफतार कर लिए गए लेकिन मामला अब भी इतना सिधा नहीं है कि यूही बता दिया जाए इस मामले में बहुत से किंतु-परंतु और कथित तथा कथित है इसलिए सिलसलिवार ढंक से समझिये 22 नवंबर 2005 CBI की चार्शीट के मुताबिक इस दिन सोहराबुद्दीन और कौसर भी हदरबाद से माहराष्ट के सांगली जा रहे थे वो दोनों बस से सफर कर रहे थे तब ही गुजरात ETS ने उनकी बस रोक ली उनने बस से उतार लिया गया कहा ये भी जाता है कि इस दोरान उनके साथ तुलसी प्रजापती भी था अगले दो-तिन दिन तक इने अमदबाद केक फार्म हाउस में रखा गया इस जगह का नाम दिशा फार्म हाउस था तुलसी प्रजापती को यहां इस बीच उद्यपूर भेज दिया गया जहां उसे हिरासत में रखा गया 25 नवंबर 2005 को गुजरात और राजिस्थान के टीमों ने मिलकर सुराबुद्दीन का तथा कथित फेक एनकाउंटर कर दिया सीबियाई के मताबिक 29 नवंबर 2005 को कौसर बी को भी गला खोट कर मार दिया गया उसकी लाश को डीजी वंजारा के जिले सावर कांठा में वंजारा के पुष्टैनी गाउं इलोल में एक नदी किनारे जला दिया गया फिर तुल्सी प्रजापती का क्या हुआ साल बाद 27 दिसंबर 2006 को उसे पेशी पर ले जाय जा रहा था गुजरात और राजिस्थान के बॉर्डर पर गुजरात और राजिस्थान पुलिस की टीमों ने उसका भी एंकाउंटर कर दिया वजह बताई कि वो कस्टेडी से भागने की कोशिश कर रहा था अब तक सोहराबुद्दीन के घरवाले सुप्रीम कोट तक पहुँच चुके थे वो एंकाउंटर को फेक बता रहे थे साथी कोट के जरिये जानना चाहा रहे थे कि आखिर कॉसर भी का हुआ क्या वो कहां गई कोट ने गुजरात C.I.D. को मामले की जान सौंब दी 30 अपरेल 2007 को जस्टिस तरुन चैटर जी की अध्यक्षता वाली बैंच के सामने गुजरात सरकार के वकील केटी एस तुलसी और हिमंती का वाही ने कॉसर भी की मौत के बारे में जानकारे दी एक सीलबन लिफाफे में गुजरात सरकार की जंक रिपोर्ट देते हुए बताया की कॉसर भी भी मारी जा चुकी है 30 अपरेल 2007 को गुजरात सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एक रिपोर्ट पेश की कहा की कॉसर भी की मौत हो गई है और उसकी बाडी को जला दिया गया है 2010 में मामले की जान सीबियाई के पास आ गई सीबियाई ने चार्शीट बनाई जिसमें गुजरात के तब के ग्रहमंत्री अमिश शाह और राजिस्थान के ग्रहमंत्री गुलाब चंद कटारिया जैसे नाम शामिल थे 25 जुलाई 2010 वो दिन जब अमिश शाह की गिरफतारी हुई 14 दिन की नया खिरासत पर भेजा गया साबरमती जेल का तिलक कुटीर अमिश शाह का नया ठिकाना बना बाद में 21 अक्टूबर को अमिश शाह को जमानत मिल गए 2012 में फेर ट्रायल के लिए मामला गुजरात से मुंबई शिफ्ट कर दिया गया 2014 आते आते अमिश शाह और गुलाब चंद कटारिया समेट 16 आरोपियों को आरोप मुक्त कर दिया गया 2014 में बीजी वनजारा को भी जमानत मिल गए थी और 2017 में वो आरोप मुक्त हो गए 2015 में अमिश शाह के छूटने के खिलाफ रुबाब उद्दीन ने अपील की लेकिन फिर कहा वो याज का वापस लेना चाहते हैं बाद में बीवी सी से बात करते हुए कहा अगर मैं याज का वापस ना लेता तो मुझे मार दिया जाता साथ ही कहा अब मैं थक चुका हूँ मेरा भाई और उसकी बीवी तो मर गए लेकिन मेरे बीवी बच्चे डरे हैं मैं इस मामले को छोड़ रहा हूँ हलाकि हर्श मंदर नाम के एक्टिविस्ट इस फैसले के खिलाफ कोर्ट में पहुँचे लेकिन हाई कोट और सुप्रीम कोट ने उन्हें पार्टी नहीं माना 2017 में सीबिया कोट ने 22 आरोपियों के खिलाफ आरोप दै किये ट्रायल हुआ 210 गवा पेश हुए उसमें से कई मुकर गए 2018 में 9 दिसंबर के दौरान गवाहों के बयान लेने का और बहस का काम पूरा हुआ और अब कोट ने अपना फैसला सुना दिया है अब क्या सीबिया जांच में बार-बार कहा गया कि राजस्थान के मार्वल कारोबारियों के इशारे पर ये सोहरा बुद्दीन के हत्याएं हुई एक-एक कर इस मामले में शामिल नेता, बैंकर, उद्योगपती और पुलिस के अधिकारी छूटते गए जो कहना था कोट ने कह दिया उसके आगे कोई टिपनी करना मामले पर अपनी राय थोपना है हम वो नहीं करेंगे बस अब जज का ये कहना याद रखिएगा कि वो असहाय है और अब वक्त हो चला है आज की परताल करने का इस वक्त टीवी पर सोशल मीडिया पर एक नाम खूब घूम रहा है नसरुदीन शाह और ये मौका उनकी किसे फिल्म के रिलीस होने का नहीं है असल में उनके नाम के घूमने के वज़ये उनका एक इंटर्वीव है को लगता है देश में रहने में डर यही खबर तमाम जगों पर फेस्बुक, ट्वीटर, वाटसैप पर खूब चल रही है यह सुनते ही हमें याद आए आमीर खान आमीर ने एक शो में देश के बारे में बात करते हुए साल 2015 में कहा था कि उन्हें लगता है कि देश में असाहिशूनता बढ़ गई है उसके बाद आमीर की काफी छीचा लैदर हो गई थी हालागी इसके बाद आमीर के साथ जो कुछ भी हुआ उससे ये प्रूफ तो हो ही गया था कि देश में किसी के कुछ भी कहे को सहने की शक्ती नहीं के ही बराबर है खेर अभी बात नसुरुदीन शाह की होगी नसुरुदीन शाह को अजमेर में 21 दिसंबर को एक लिटरेचर फेस्टिवल का शुभारम करना था वो मौके पर पहुँचे लेकिन उन्हें फेस्टिवल में घुसने नहीं दिया गया वहाँ उनके खिलाफ नारेबाजी हुई भाजपा युवा मोर्चा के कारेकरताओं ने वेन्यू के बाहर उनका पुतला फूंका और कहा कि वो पागिस्तान चले जाए नसुरिद्दीन काफी देर तक अपनी कार में बैठे रहे और फिर वेन्यू से वापस अपने होटल चले गए आपको ये बता दूं कि इस पूरी भसड की जड़ ये खबरें और सभी ऐसे दावे हैं जो कहते हैं कि नसुरिद्दीन को देश में रहने में डर लगता है गलत है वो अपने बच्चों के बारे में होने वाली फिकर का इजहार करते हुए आगे बताते हैं कि हालात सुधरते दिख नहीं रहे हैं इसके साथ ही वो ये भी साफ साफ कहते हैं कि उन्हें इन सबी बातों से डर नहीं लगता है बलकि गुसा आता है और साथ ही वो जोर देकर कहते हैं कि हर इंसान को गुसा आना चाहिए उसे डर कता ही नहीं लगना चाहिए क्योंकि ये देश उनका घर है और उन्हें कोई भी नहीं निकाल सकता मुझे कहीं से भी ये बातें किसी डरे हुए इंसान की नहीं लगती खेर इस परताल में इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं है नसरुदीन शाह को देश में डर लगता है ये खबर अक्षरशा जूट है एक बयान में जाहिर किये गए गुसे को डर से रिप्लेस करके अपने अजेंडे को चमकाय जा रहा है और इसमें लगभग हर मीडिया शामिल होता दिखाई दे रहा है कोई भी पब्लिकली अवलेबल इस वीडियो को एक बार भी पूरा देखने के लिए राजी नहीं है और इसी वज़े से ये जूट इसकदर फैल गया है कि नसरुदीन को पाकिस्तान भेजा जा रहा है तो अगर आपके पास भी है कोई वीडियो या फिर कोई खबर जिसकी सत्यता पर आपको डाउट है तो आप हमें लिख भीजिए ललन टॉप मेल एड जीमेल डॉट कॉम पर शुकरवार 21 दिसमबर की सुबह हल्ला कट गया मालूम पड़ा कि इंडिया के ग्रह मंत्राले ने 10 केंद्री अजंसियों को ये ताकत दे दी है कि वो आपके कंप्यूटरों और मोबाइल फोन्स पर नज़र रख सकती है और उसमें मौजूद जानकारी की जांच कर सकती है कहा जाने लगा कि सरकार ने प्राइविसी का अंत कर दिया और देश की सुरुक्षा के नाम पर देश के नागरिकों की प्राइवेट लाइफ में सेंद्मारी कर दी कई लोग तो ये भी कहने लगे कि ये मौलिक अधिकारों का हरन भी है और मोधी सरकार इसकी जिम्मदार है आई ये असान भाषा में जानते हैं कि पूरी बात है क्या क्या है ये पूरा मामला? ग्रहमंत्रालन ने एक आदेश जारी किया जिसमें 10 एजनसियों के लिस्ट थी इसलिकित आदेश में बताया गया कि ये 10 एजनसियों देश में मौजूद किसी भी कंप्यूटर में स्टोर जानकारी या उस पर जनरेट की गई या उससे भेजी गई अथवा उस पर रिसीव की गई जानकारी की जांच कर सकती हैं अब सवाल यह है कि वो दस एजेंसियां हैं कौन सी? चलि आपको बताते हैं सवाल यह है अब ऐसा करने की वज़े क्या है? नियमों के मताबिक IT Act में लिखा हुआ है कि देश की अखंडता और संप्रभुता के हिट में देश की सुरक्षा के लिए बहारी देशों से दोस्ताना संबंदों के खातिर देश में शांती बनाये रखने के लिए या फिर इन सभी से जुड़ी किसी अपरात को रोकने के ये electronic information का interception, monitoring या decryption किया जा सकता है नियम में लिखी ये बाते ही ग्रह मंत्राले की इन एजन्सियों को ये ताकत देने की वज़े है क्या हर किसी के हर data की कभी भी जान्स हो सकती है? आप ये ही सोच रहे हैं? बताते हैं आपको एक शब्द का जवाब है नहीं Legal Experts कह रहे हैं कि electronic data की जान्स करने के लिए सबी अजन्सियों को IT Act के नियम संख्या 3 को मानना ही पड़ेगा इस नियम के मताबिक किसी भी computer resource से उपजी, उस पर भेजी गई या उस पर मौझूद electronic information की जान्स किसी सक्षम प्रादिकारी या competent authority के order के बिना शुरू नहीं की जा सकती है तो इस case में सक्षम प्रादिकारी ग्रहमंत्राले या राज्य सरकार के ग्रहमंत्राले का secretary in charge होगा अब सवाल यह है, क्या इस कतिज जासूसी के लिए मोधी सरकार जिम्मेदार है? इसका भी एकी शब में जवाब दिया जा सकता है, नहीं यह नियम साल 2009 में आ गया था और उस वक्त NDA की नहीं UPA की सरकार थी और इसे left का भी भरपूर सपोर्ट मिला था अभी नया बस इतना ही काम हुआ है कि हमें यह बता दिया गया है कि फलानी एजनसी आपके electronic data की जांच जरूरत पढ़ने पर कर सकती है तो दिललन टॉप शो में आज के लिए इतना ही दीजे इजासत आप से मुराकात होगी सोमवार को नमस्कार